Hi, this is Poonam Sharma and welcome to Sadbhavna News. मोदी सरकार का बड़ा कदम, 20 जुलाई से देश में नया उपभोक्ता संरक्षण कानून 2019 लागू होने जा रहा है। अब भ्रामक विज्ञापन देना महंगा पड़ेगा। इस कानून के आने के बाद आगामी 50 सालों तक उपभोक्ताओं को किसी नए कानून की जरूरत नहीं होगी। उपभोक्ता संरक्षण कानून में बड़ा सुधार, कहीं भी दर्ज कराया जा सकता है प्रकरण।
20 जुलाई से देश में नया उपभोक्ता संरक्षण कानून 2019 लागू होने जा रहा है। इस संबंध में केंद्र सरकार ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नया कानून उपभोक्ता संरक्षण कानून 1986 की जगह लेगा। नए कानून के लागू होने के बाद किसी उत्पाद के संबंध में भ्रामक विज्ञापन देने पर कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। नए कानून में भ्रामक विज्ञापन देने पर कार्रवाई करने का प्रावधान है। आने वाले 20 जुलाई को मोदी सरकार एक नया कानून लागू करने जा रही है। सरकार ने दावा किया है कि इस कानून के आने के बाद आगामी 50 सालों तक उपभोक्ताओं को किसी नए कानून की जरूरत नहीं पड़ेगी। नए कानून के तहत उपभोक्ता अदालतों के साथ-साथ एक केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण यानी CCPA बनाया गया है। ये प्राधिकरण उपभोक्ता के हितों की रक्षा कठोरता से हो इसकी निगरानी करेगा। प्राधिकरण के पास जुर्माना लगाने से लेकर सजा सुनाने का भी अधिकार होगा। नए कानून में उपभोक्ता देश के किसी भी कंज्यूमर कोर्ट में मामला दर्ज करा सकेगा, भले ही उसने सामान कहीं और से ही क्यों न लिया हो। इसी तरह उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग ग्राहकों की परेशानी सुनेगा। नए कानून के तहत पीआईएल या जनहित याचिका अब कंज्यूमर फोरम में भी फाइल की जा सकेगी। इसके दायरे में ऑनलाइन या टेलीशॉपिंग कंपनियों को भी शामिल किया गया है। उपभोक्ता और दुकानदार के बीच समझौते के लिए मीडिएशन सेल का गठन किया गया है।